नमस्कार साथियों, आज हम हाजिर हैं कक्षा 10वीं के अध्याय 2, जिसका शीर्षक है दो चरों का रैखिक समीकरण के प्रश्नावली 2.1 के प्रश्न क्रमांक 2 को लेकर के। और यहाँ आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा प्रश्नावली 2.1 के प्रश्न क्रमांक 2 का क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है। निम्नलिखित समीकरणों के आलेख चित्रों को देखकर उनके हल के बारे में पता करें। मतलब ये जो आपको चित्र दिया गया है, इस चित्र की सहायता से आपको इसका हल पता करना है। तो इसके लिए क्या दिया गया है, आपको दो समीकरण दिया गया है, three x plus two y minus twelve equal zero और x minus y plus one equal zero में। अब देखिए यहाँ खाली स्थान के रूप में दिया गया है। तो ये जो दो समीकरण हैं इसके खाली स्थान हल हैं, तब x व y के मान खाली स्थान होंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर ये जो चित्र दिया गया है, तो देखिए ये जो पहला समीकरण है three x plus two y minus twelve, ये लिखा गया है यहाँ पर। मतलब ये जो आपको लाइन दिख रहा है, ये लाइन इस समीकरण से बनाया गया है और इस लाइन को आलेख कहा जा रहा है इस ग्राफ को अंतर्गत। तो ये पहले समीकरण के द्वारा बना हुआ आलेख है और ये दूसरा समीकरण है। तो दूसरे समीकरण के द्वारा बना हुआ आलेख ये है। और हम देख सकते हैं कि ये दोनों आलेख एक दूसरे को इस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, मतलब इस पॉइंट पर एक दूसरे को काट रहे हैं। तो इस टाइप के प्रश्नों को हल करने के लिए आपको तीन पॉइंट याद रखना है जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। तो तीन पॉइंट में से पहला पॉइंट क्या है, जब समीकरणों से प्राप्त आलेख एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हों, मतलब एक दूसरे को काटते हों, तो दिए गए समीकरण के अद्वितीय हल होते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो खाली स्थान है, यहाँ क्या आ जाएगा, अद्वितीय हल, अद्वितीय हल। और x व y के मान ज्ञात करना है, तो या जहाँ पर ये एक दूसरे को काटते हैं इस पॉइंट को ही इसका हल कहा जाता है। और जब भी इसको ब्रैकेट के रूप में या कोष्टक के रूप में लिखा जाता है तो पहला वाला जो मान है वो x का होता है और बाद वाला जो मान है वो y का। तो यहाँ पर x बराबर 2 और y बराबर 3, तो यहाँ हम लिख सकते हैं x बराबर 2 y बराबर 3। बस इतना ही काम आपको करना है। लेकिन इसके लिए जो आपको स्क्रीन पर आलेख के बारे में बताया गया है वो मालूम होना चाहिए। इसके बाद इसका बा वाला सेक्शन देखते हैं।
तो चित्र आपको दिख रहा है, यहाँ पर फिर से दो समीकरण हैं और दोनों समीकरण यहाँ पर जब हम देखेंगे तो यहाँ केवल एक ही लाइन दिख रहा है। तो इस समीकरण के लिए भी यही आलेख है और इस दूसरे समीकरण के लिए भी आलेख सेम है। तो इसके लिए आपको जो दूसरा पॉइंट है जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जब समीकरणों से प्राप्त आलेख संरेख हों या एक ही रेखा पर स्थित हों तब समीकरण के अनंत अनेक हल होते हैं। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, अनंत अनेक हल, अनंत अनेक हल होंगे। और x व y के मान ज्ञात करना है तो जहाँ जहाँ आपको वैल्यू ये जो पॉइंट दिख रहा है वो सब x के वैल्यू हैं और वही हल है, और वैसे ही जो दूसरा पॉइंट है वो सब y का वैल्यू है। तो x का जो मान है वो अलग-अलग पॉइंट पे अलग-अलग है। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो x का वैल्यू वन होगा, जब यहाँ देखेंगे तो x का वैल्यू थ्री होगा, जब यहाँ देखेंगे तो x का वैल्यू फाइव होगा। इस प्रकार से बहुत सारे हल प्राप्त होंगे। उसी प्रकार से जो y का वैल्यू है तो y का वैल्यू यहाँ पर कितना है, टू है, यहाँ पर वन है, यहाँ पर जीरो है। इस प्रकार से इसके बहुत सारे और भी हल होंगे, चूँकि इसके अनंत अनेक हल होने हैं। इसी प्रकार से स को देखते हैं तो यहाँ पर स क्या लिखा हुआ है, ये एक समीकरण, ये दो समीकरण और दोनों समीकरण के खाली स्थान हल हैं, तब एक्स व वाई के मान क्या होंगे या खाली स्थान के रूप में दिया गया है। तो देखो ये जो दो समीकरण है तो ये पहला समीकरण minus four x plus six y equal three, ये आपको यहाँ पर दिख रहा है। मतलब ये जो आलेख है ये इस समीकरण का आलेख है, और ये जो दूसरा वाला लाइन दिख रहा है या आलेख दिख रहा है, यहाँ पर भी समीकरण लिखा हुआ है, मतलब ये जो आलेख है वो इस समीकरण से प्राप्त हुआ है। और इसके लिए आपको देखना है पॉइंट नंबर थ्री, जब समीकरणों से प्राप्त आलेख क्या हो, एक दूसरे के समांतर हों। यहाँ पर देख सकते हैं समीकरणों से प्राप्त आलेख जो है, ये पहला आलेख जो है दूसरे आलेख से क्या है, समांतर है, दोनों के बीच के जो डिस्टेंस है सभी जगह समान है, तो ये समांतर रेखाएं हैं। तो समांतर रेखाओं तो यदि प्राप्त हो रहे हैं, इसका मतलब समीकरण के कोई भी हल नहीं है।
कोई भी हल नहीं है। इस अवस्था में समीकरणों के कोई भी हल प्राप्त नहीं होंगे और जब हल ही नहीं होगा तो x और y, वाई का जो मान है वो भी आपको नहीं मिलेगा। इसी प्रकार से हम इस प्रश्नावली के प्रश्न दूसरा का लास्ट भाग को देखते हैं। तो यहाँ लास्ट भाग में आपको क्या दिया गया है, समीकरण x plus two y equal three, यहाँ दिख रहा है x plus two y equal three, मतलब ये जो आलेख है ये इस समीकरण से ही बना हुआ है। और दूसरा क्या है, four x plus three y equal to, तो यहाँ लिखा हुआ है four x plus three y equal to, मतलब ये जो आलेख है ये समीकरण दो से मिला है। और हम देख सकते हैं कि ये दोनों एक दूसरे को यहाँ पर काट रहा है या इंटरसेक्ट कर रहा है या प्रतिच्छेद कर रहा है, तो ये जो पॉइंट है यही इसके हल है और मतलब x और y के वैल्यू हैं। और चूंकि पहला वाला भाग आपने देखा, जब समीकरणों से प्राप्त आलेख एक दूसरे को किसी बिंदु पर काटते हैं तो समीकरणों से प्राप्त समीकरणों के अद्वितीय हल प्राप्त होंगे। तो यहाँ पर अद्वितीय हल लिख दोगे, अद्वितीय हल है, और x और y के मान लिख दोगे तो x बराबर आपको कितना मिलेगा, माइनस वन, और y बराबर कितना मिलेगा, यहाँ पर देख सकते हैं टू है तो y बराबर टू। तो इस प्रकार से प्रश्नावली 2.1 समाप्त होता है। आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा और ये प्रश्न भी समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।